नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आके साथ चबी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर क्यों आई हर्याना के पूर्व डिप्टी सियाम चंद्रमोहन ने कहा कि पर्यावरन को शुद्ध बनाने के लिए पौधारोपन करना बहुत ही बड़ा पूर्ने का कारे है क्योंकि पौधारोपन के बार जो पेड़ बनते हैं उनसे सभी जीवजन्तू, पशुपक्षी और मानव जाती क अखिलभार्तियों कॉंग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की त्रेपनवे जन्मदिन पर बेला विस्टा चौक पर पौधारोपन कारे का आयोचन सुनील सरोहा उपाध्यक्ष युवा कॉंग्रेस, राजीव भुकल, युवा नेता, अमरंदर धीम राजू, इंटर्ग जिला उपाध्यक्ष, महा कृष्णन, युवा कॉंग्रेस नेता ने किया, पूर्व डेप्टी सीम चंद्रमोहन ने कहा कि राहुल गांधी इस अंधिरे समय में एक प्रकाश इस्तंभ हैं, जो एक विक्सित, सुरक्षित और शांतिप्रिय भारत का दिन की वधाई, पूर्व डेप्टी सीम चंद्रमोहन ने कहा कि गांधी परिवार के त्याग और वलिदान को कौन नहीं जानता है, नहरू गांधी परिवार में पंडित मोतिलाल नहरू से लेकर इंदरा गांधी और राजीर गांधी तक ने त्याग और अगाध देश प् पार्टी के चूले हिलने शुरू हो गई है, उन्होंने कहा कि सत्ता के एहनकार में भार्टी जनता पार्टी की सोच नकरात्मक हो गई है और यही करण है कि भार्टी जनता पार्टी की विजवन्सकारी नीतियों से लोगों का मुह भंग होना शुरू हो गया है, और अगले वर्ष होने वाले नौ राजियों और 2024 में होने वाले लोकसभा चुनावों में कॉंग्रेस जनता को भार्ती जनता पार्ती का अस्ती चहरा देखा देगी पंचकुला से हमारे एडिटर इनचीफ राजिंद्र भारत द्वाज के रेपोर्ट